Hello dear students, twelfth accountancy में एक important topic cash flow statement. इसके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नंबर है थ्री, जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आईसीएआई देता है कैश फ्लो का, उसका नंबर है थ्री। उसके अकॉर्डिंग Cash Flow Statement बनता है। तो first of all Cash Flow Statement है क्या, कैश मींस क्या है, फिर Cash Flow Statement क्या है। दो बैलेंस शीट है कंपनी की, मान लो बैलेंस शीट ऑफ कंपनी, आपको बैलेंस शीट दे रखी है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री और thirty first March twenty two, previous year की बाद में दे रखी है इंफॉर्मेशन, करंट ईयर की पहले। इसके अंदर आपको इंफॉर्मेशन में दे रखा है cash in hand, bank, short term investment कह लो या इसे करंट इन्वेस्टमेंट भी कह सकते हो। ये कैश इक्विवेलेंट है, इनको जब मर्जी बाजार में जाके बेच लो, यानी कि ये क्या है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज, मार्केटेबल सिक्योरिटीज। ये इजीली कैश में कन्वर्टेबल है, आप इजीली मार्केट में इसे कैश कर सकते हैं बेच के। ये सब चीजें कैश इक्विवेलेंट में आती हैं, कैश और कैश इक्विवेलेंट उसमें आती हैं ये सारी चीजें कैश इक्विवेलेंट में। अगर इन सब चीजों का टोटल, जिसमें cash, bank balance, short term investment कह लो या करंट इन्वेस्टमेंट, ये सब क्या है, लास्ट ईयर फोर लाख की थी, सबका टोटल कर लो। मान लो ये सारी चीजें, मान लो ये अलग-अलग लिख लो, चलो ये तीनों चीजें कितने की थी, सेवन लाख, अब कितने की है, अब मान लो इनका टोटल ये कितने की थी, सेवन लाख, अब कितने की है ये सब, एट लाख। कहने का मतलब आपको ये देखना है कि ये देखो मैंने मार्च ट्वेंटी टू बाद में दिया है, करंट ईयर पहले। अक्सर कंपनी की बैलेंस शीट इसी फॉर्मेट में देखने को मिलती है रियल लाइफ में भी। तो कभी-कभी ऐसे भी दे देगा इंफॉर्मेशन ट्वेंटी टू पहले और ट्वेंटी थ्री बाद में, ये आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। तो प्रीवियस ईयर में कैश कितना था, सेवन लाख, यानी ओपनिंग बैलेंस, और क्लोजिंग में बैलेंस कितना है, एट। तो कैश इनफ्लो हुआ है क्या आउटफ्लो हुआ है, सेवन लाख से बढ़ के क्या हो गया, एट लाख हो गया। तो कैश इनफ्लो कितना हुआ है, कैश इनफ्लो वन लाख का हुआ है। कैश आया हमारे पास कितना, वन लाख, सेवन लाख से बढ़ के कैश कितना हो गया, एट लाख। यही स्टडी करना है, सोर्स ऑफ कैश क्या है ये अपने को स्टडी करना है इस चैप्टर में। How the cash of rupees one lakh जनरेटेड, यूज नहीं हुआ, कैश आया है, कम हो गया होता तो आउटफ्लो होता, कहां गया कैश, ये सोचना है। अब कैश वन लाख जनरेट हुआ आया, कैश से मेरा मतलब कैश इन हैंड से नहीं है सिर्फ, बल्कि कैश, बैंक बैलेंस और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट और करंट इन्वेस्टमेंट से है। मार्केटेबल सिक्योरिटी लिखा हो तो उसका भी क्या मीनिंग है, यही मीनिंग है। कई बार मार्केटेबल सिक्योरिटी वर्ड भी दे देता है, ठीक। तो ये सब चीजों का जो टोटल है वो सेवन लाख था साल के शुरू में, लास्ट में क्या हो गया एट, वन लाख का इनफ्लो है। इसको स्टडी करना है, ये कहां कहां से आया, किसके अकॉर्डिंग है ये सारा एस थ्री के अकॉर्डिंग है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री। आईसीआई है, सीए इंस्टीट्यूट, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाता है, तो उन्होंने नंबर कौन सा बनाया, थ्री। कई बार ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है तो आपको नंबर क्या है थ्री याद रखना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री, तो उसके अकॉर्डिंग ये सारा चलता है, ठीक है। तो हमें यहां पे एस थ्री बताता है कि वन लाख जो कैश आया इसके सोर्स क्या है, वन लाख जो कैश आया इसके सोर्स क्या है वो अपने को देखने हैं। इसके सोर्स एएस थ्री जो Cash Flow Statement बनवाएगा वो इसको तीन पार्ट में बांटता है। कैश कहां से आ सकता है और कहां जा सकता है, उसके, उसके तीन, उसके तीन कैटेगरीज हैं। क्या? Cash from operating activities, cash from operating activity, cash from investing activities, C cash from financing activities. Cash तीन जो कैटेगरी है या तीन एक्टिविटी है वहां से आ सकता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री के अकॉर्डिंग Cash Flow Statement बनती है। कैश का मतलब किससे है? कैश का मतलब सिर्फ कैश इन हैंड से नहीं, कैश मींस क्या है? कैश और कैश इक्विवेलेंट। कैश इक्विवेलेंट का मतलब क्या है? देखो यहां लिखा cash in hand, bank balance, current investment या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, या क्या दिया हो मार्केटेबल सिक्योरिटीज। ये सब क्या है? कैश और कैश इक्विवेलेंट। इन सब का कोई ट्रीटमेंट ए बी सी तीनों कैटेगरी में नहीं करना आपने। हाँ जी,
उनका फोन आया था, उन्होंने लेके आना है आपके पास ही।
सही है कि कैश का मतलब किससे है? Cash in hand, cash in hand, bank balance, current investment का कहो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट। याद रखना नॉन करंट इन्वेस्टमेंट नहीं लेनी, कैश इक्विवेलेंट में वो आती है जो इजीली कन्वर्टिबल इन कैश हो। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट या करंट इन्वेस्टमेंट या कहो मार्केटेबल सिक्योरिटीज, वो आती हैं कैश और कैश इक्विवेलेंट में। इन सब का टोटल करना होता है कि साल के शुरू में इनका टोटल क्या था। देखो मार्च 22 बाद में दिया, मार्च 23 पहले, तो मार्च 22 में इन तीनों चारों चीजों का टोटल 7 लाख था। साल के एंड में मतलब मार्च 23 में देखा तो 8 लाख। तो आपको यही स्टडी करना है कि 7 से बढ़ के 8 लाख कैश हुआ कैसे, कैश और कैश इक्विवेलेंट। इस 1 लाख का जो इनफ्लो है उसके सोर्स क्या है, how rupees 1 lakh generated as cash, कैसे बढ़ा 1 लाख। इसकी तीन कैटेगरीज हो सकती हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 के अकॉर्डिंग। क्या? Cash from operating activities, cash from investing activities, cash from financing activity. इन तीन कैटेगरी में डिवाइड करो कैश 1 लाख कैसे आया। जैसे ए एक्टिविटी क्या है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, बी क्या है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, क्या आएगा मैं बताऊंगा। सी क्या है, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। ऑपरेटिंग तब जिस चीज का काम है उससे कितने पैसे आए, यानी बिजनेस अपना ऑपरेटिंग एक्टिविटी। तो यहां से तो अपने पास जो कैश आया ऑपरेटिंग से, मान लो कैटेगरी ए ऑपरेटिंग से 20,000 रुपए कैश आया। कैटेगरी बी इन्वेस्टिंग क्या है डिटेल में अभी बात करूंगा। यहां से 10,000 कैश क्या है, आउटफ्लो हुआ आया नहीं है बल्कि क्या हुआ है, गया है। आउटफ्लो ऑफ कैश कितने रुपए, 10,000, इनफ्लो 20, 10 outflow. Category C share debenture से कितना आया, मान लो 110 कैश आया। सही है, ये सोल्व करके सपोज ये सोल्व करके ये सारा आया। अब यहां से देखो ओपनिंग कैश और कैश इक्विवेलेंट कितना पड़ा था हमारे पास, ओपनिंग कैश और कैश इक्विवेलेंट 7 लाख था। जो बैलेंस शीट देखी अपन ने, बैलेंस शीट में अपन ने देखा 1 लाख, 4 लाख, 2 लाख cash, bank balance, short term या करंट इन्वेस्टमेंट या मार्केटेबल सिक्योरिटीज, इनका टोटल 7 लाख था। ओके, 7 लाख था। इन तीनों एक्टिविटी से कैश कितना आया, करो cash from all activities, all activity यानी A plus B plus C से कितना कैश आया, ए से आया कितने रुपए, 20,000 आया। ये देखो 20,000 रुपए ए एक्टिविटी से आया, बी एक्टिविटी से 10,000 आउटफ्लो हुआ, सी एक्टिविटी से 1 लाख टेन इनफ्लो हुआ। करना कितना हो जाएगा, अच्छा एक मिनट, एक मिनट, एक, उल-, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इसको थोड़ा सा मैं चेंज करता हूं, ये 90 करता हूं। अब देखो ए एक्टिविटी से 20 इनफ्लो, बी से 10 आउटफ्लो, तो 10,000 गया नेट और 20 आया, 90 और आया, तो इसका मतलब तीनों एक्टिविटी से कितना आया कैश? 1। तो क्लोजिंग कैश और कैश इक्विवेलेंट कितना हो गया? क्लोजिंग कैश और कैश इक्विवेलेंट 8 लाख रुपीस का हो गया। ये आंसर है। आप अगर कंप्लीट बैलेंस शीट वाला क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें आपके पास क्या होगा? आंसर। तो आपको ये आंसर पता है कि साल के शुरू के अंदर जो बैलेंस शीट थी उसमें 7 लाख था, साल के लास्ट में जो फिगर है वो कितने की थी? 8 लाख। शुरू में 7, 1 लाख का क्या हुआ था हमारा? Inflow. How the cash of rupees 1 lakh generated. तो अपने को वो स्टडी करना था, ये कैश कैसे जनरेटेड हुआ ये अपने को बताना था, कैश कैसे कितना जनरेट हुआ। बोलो कोई भी डाउट इसमें, किसी को भी प्रॉब्लम बोलो। ठीक है, तो अपना कैश जनरेट कितने रुपए का हुआ? 8। आंसर वेरीफाई हो गया। ठीक, तो अपने को अभी इसी की डिटेल पढ़नी है। एक्टिविटी ए ऑपरेटिंग में क्या आता है, इन्वेस्टिंग में क्या आता है और फाइनेंसिंग में क्या आता है, ये सारा स्टडी अपने को करना है, जो हमारा आज का टॉपिक है। पहले आप कर चुके हैं लेकिन अभी आप अच्छे से इसको रिवाइज कर लेंगे ताकि अब देखो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी को स्टडी करने के लिए कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी दो मेथड होते हैं वैसे, पर प्लस टू के सिलेबस की बात करें तो एक ही मेथड बताया गया इनडायरेक्ट। जो डायरेक्ट मेथड है वो प्लस टू के सिलेबस में कवर नहीं, डायरेक्ट मेथड ट्वेल्थ के सिलेबस में नहीं है। डायरेक्ट मेथड बहुत बढ़िया मेथड होता है, वो ना सीधे तरीके से सोल्व करता है सारी चीज। क्या करता है वो? वो कहता है जी कैश सेल से पैसा आया या कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, कितना पैसा डेटर से आया वो बताता है डायरेक्ट मेथड। और अदर बिजनेस की रिसीट्स, बिजनेस की रिसीट्स कौन सी हो सकती है वैसे रूटीन की, जैसे कोई ब्रोकरेज आ गई, जैसे कोई कमीशन आ गया, एटसेट्रा, जो रूटीन में अपने को कैश मिलता है, ठीक, तो वो सब लेस करता है ये कैश परचेज से पैसा गया या कैश पेमेंट टू क्रेडिटर और बीपी, उनको कितनी पेमेंट हुई, बिल्कुल सीधे तरीके से क्रेडिटर को कितने पैसे दिए आपने, बीपी को कितने दिए, लेस सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पेड, कितना कैश दिया, जैसे सैलरी का, जैसे प्रिंटिंग स्टेशनरी, जैसे बिजली का बिल, जैसे, अ, वाटर बिल, वॉचमैन, इनको कितना कैश दिया, बस लास्ट में टैक्स पेड। टैक्स को संभालने के लिए कोई नहीं है, टैक्स ना तो इन्वेस्टिंग है ना फाइनेंसिंग है, तो वो ऑपरेटिंग में ही लेस कर दिया जाता है। आखिर लगता तो बिजनेस के प्रॉफिट पे ही है, तो बस ऑपरेटिंग एक्टिविटी। ये बहुत बढ़िया मेथड है। ये कौन सा मेथड है? डायरेक्ट। ये गलत को सही नहीं करता, ये डायरेक्ट ही किसको सोल्व करता है? जो सही होना चाहिए। कैश सेल बताओ, डेटर कौन होते हैं जो बिजनेस का सामान खरीदते हैं, उनसे कैश कितना आया, कोई ब्रोकरेज का काम है, ब्रोकरेज कमीशन कितना आया, लेस कैश परचेज या कैश पेमेंट टू क्रेडिटर होगा, लेस क्या होगा, salary paid, printing paid, electricity bill paid, water bill paid, वो खर्चे बेकार वाले लिख ही नहीं रहा मैं, loan loss on sale of assets, इस तरह इसको, तो ये सब चीजें मैं लिख ही नहीं रहा। शेयर आगे ले लो, शेयर आगे ले लो, दिखेगा नहीं वहां से। तो आपको ये ऑपरेटिंग का कौन सा मेथड है? डायरेक्ट। लेकिन सिलेबस में रखा नहीं गया कि मैं सीधे तरीके से कैश निकाल लूं। जिन्होंने लास्ट क्लास में ये मैंने करवाया था, क्लास में मैंने इसकी वीडियो भी बनाई है कि बच्चा वो क्रैम करता है इंक्रीज डिक्रीज, वो डायरेक्ट मेथड पे लाने के लिए है, आंसर वही लाने के लिए। चलो फिलहाल मैं बात कर रहा हूं इनडायरेक्ट मेथड की जो सिलेबस में है। क्या? कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, कितना कैश ऑपरेटिंग काम किस चीज का आपका? अगर आपका काम स्टील के प्रोडक्ट बेचने का है, स्टील की चेयर, स्टील के बर्तन, तो आपको उससे कितना कैश आया। अगर आपकी कंपनी फर्नीचर का काम करती है तो फर्नीचर के काम से कितना कैश आया, कैश इक्विवेलेंट, वो बताना है। क्योंकि जो नेट प्रॉफिट होता है ना, नेट प्रॉफिट में तो बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो ऑपरेटिंग है ही नहीं या नॉन कैश है। सिमरन बताएंगी non cash expenses P and L में कौन से होते हैं। यस, डेप्रीसिएशन हो गया। इस रिकॉर्डिंग में सिमरन का नाम हमेशा के लिए फीड हो जाना है। हाँ जी, खुशी बताएंगी। और बताओ डेप्रीसिएशन के अलावा, गुडविल रिटन ऑफ, और बताओ। हाँ जी कुणाल, नॉन कैश जो पी एंड एल में आते हैं जिसमें कैश जाते ही नहीं, provision, amortization of preliminary expenses, loss on issue of shares, loss on issue of debentures, issue share issue expenses, loss on issue of debenture etcetera, ये सब चीजें पी एंड एल में राइट ऑफ होती हैं। क्या किसी को कैश देते हैं आप?
नहीं कैश देते, तो ये सब गलत है। और बहुत सी चीजें ऐसी हैं जिनमें कैश आया है, कैश गया है, फिर भी वो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, उनको क्या कह सकते हैं? नॉन ट्रेडिंग आइटम। देखो दो चीजें गलत हैं, क्या गलत है in P and L, profit and loss में दो तरह की चीजें गलत हो सकती हैं। एक तो नॉन कैश आइटम्स, जैसे कि आप लोगों ने बताया डेप्रीसिएशन, आपने बताया loss on issue of debentures, आपने बताया goodwill, patent, written off, intangible assets written off, आप लोगों ने बताया प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस रिटन ऑफ या share issue expenses written off. ये सब चीजें नॉन कैश एक्सपेंसेस हैं, ये गलत है, कैश गया ही नहीं, इनको एडजस्ट करो। दूसरी चीज जो है non trading items, non trading से मतलब ये कौन बताएगा? कृतिका बताएँगी क्या नॉन ट्रेडिंग आइटम कौन सी है? नॉन ट्रेडिंग आइटम्स मतलब जो व्यापार की नॉर्मल नहीं है। हाँ जी भव्य, यस, अपना काम किस चीज का है? फर्नीचर का। लोन देना और लेना बिजनेस से सीधे जुड़े नहीं है, फाइनेंस का खर्चा है या अदर इनकम है ये जो आता है। तो आपको इंटरेस्ट और डिविडेंड रिसीव्ड ऑन इन्वेस्टमेंट, ये बिजनेस की ऑपरेटिंग आइटम नहीं है। ठीक है, मैं मानता हूँ पैसा कैश आया है, पर क्या अपना बर्तन बनाने के बिजनेस बेचने से बिजनेस से रिलेटेड है? ये तो बाहर शेयर मार्केट में पैसा लगा दिया, डिबेंचर में शेयर में क्या गया डिविडेंड, डिबेंचर पे क्या गया इंटरेस्ट। ये बिजनेस का रूटीन एक्सपेंस नहीं है, ये कुछ और है, ऑपरेटिंग नहीं है, ये इन्वेस्टिंग है। और
ये या फिर लॉ।
इंटरेस्ट ऑन लोन या डिबेंचर पेड, ये भी बिजनेस का खर्चा नहीं। हाँ, ये चीज किसकी फाइनेंसिंग हो सक-, ये ऑपरेटिंग हो सकती है अगर आप फाइनेंशियल नेचर की कंपनी है ना, जैसे बैंक, बैंक के लिए तो इंटरेस्ट डिविडेंड आना क्या है, फाइनेंसिंग काम ही है उनका, उनके लिए क्या होगी ये ऑपरेटिंग। भाई बैंक वालों को इंटरेस्ट नहीं आएगा तो और किसको आएगा? बैंक का तो काम ही है लोन देना। बैंक के लिए इंटरेस्ट आ रहा है तो वो क्या होगा उनके लिए? ऑपरेटिंग। हम लोगों के लिए ऑपरेटिंग। बंदा मर गया, लोग रो रहे हैं, राम नाम सत करते हुए ले जाते हैं, हॉस्पिटल के अंदर दहाड़े मार मार के रोते हैं लोग जिनका कोई मर जाता है। लेकिन डॉक्टर के लिए कोई बहुत बड़ी परेशानी होती है, वो कहता है, चलता रहता है। उसके बाद सीरियस पेशेंट आते हैं, आज एक चला गया, दो चले गए। बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में देखते हैं घर वालों का हाल बुरा होता है, डॉक्टर को क्या है, वो अगला पेशेंट अटेंड करता है।
क्योंकि उसके लिए रूटीन है। इंश्योरेंस कंपनी के लिए क्या हैरानी की बात है, आग लग गई जी, उनके पास तो आती ऐसे हैं, इंश्योरेंस कंपनी के पास आते हैं ना लोग, आग लग गई जी, चोरी होगी जी, नंगे वालों ने तोड़ दिया जी सब कुछ, उनके लिए तो ये सब क्या है, ऑपरेटिंग एक्सपेंस। उनके लिए इंश्योरेंस का क्लेम देना कोई बड़ी बात नहीं, उनको प्रीमियम आता है, क्लेम देते हैं, मर गया तो भी क्लेम देना उन्होंने, उनके लिए ये सारी चीजें क्या है, ऑपरेटिंग। लेकिन जो आप फाइनेंस का काम नहीं करते, इंश्योरेंस का काम नहीं करते, तो आपके लिए चीजें क्या है, नॉन ट्रेडिंग या नॉन ऑपरेटिंग आइटम है। जैसे इंटरेस्ट डिविडेंड का आना इन्वेस्टमेंट में, ऐसी इंटरेस्ट देना, डिविडेंड देना, ये आपकी ऑपरेटिंग आइटम नहीं। रेंट रिसीव होना, भैया रेंट पे बिजनेस करते हो क्या देने का, इन्वेस्टमेंट से रेंट आ रहा है, प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर दिया, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होगी, ऑपरेटिंग नहीं। क्लियर? ये कमाइयाँ बिजनेस की रूटीन की इनकम नहीं। असेट्स बेचने पे profit on, profit on sale of fix assets, fix assets बेच देते हो, मशीन बिल्डिंग, तो प्रॉफिट आता है ना, ये भी बिजनेस की ऑपरेटिंग इनकम नहीं। तो ये पहचान बहुत जरूरी है। क्लियर? नॉन कैश में प्रोविजन फॉर बैड डेट्स बनाते हो आप, बनाते हो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स। मान लो प्रोविजन मेड 40,000, क्या इससे कैश गया है? लक्षिता बताएँगी, प्रोविजन फिर बनाए क्यों, कैश तो गया ही नहीं। देखो कैश नहीं जाता, P and L to provision करने से फ्यूचर में जो लॉस होगा उसको मीट आउट करने में ये प्रोविजन क्या है, काम आएगा। कल को नहीं लगेगा झटका ना, प्रोविजन बनाया तो यहाँ से लॉस को कवर कर लेंगे। तो फिलहाल ये किसी को दिया आपने कैश नहीं, तो इसलिए क्या है ये नॉन ऑपरेटिंग। इसको भी क्या कर देंगे, प्रोविजन मेड है, प्रॉफिट कम हुआ है तो ऐड कर दो, प्रोविजन घटाया यानी रिवर्स कर दिया, प्रॉफिट में जुड़ा है तो क्या कर दो, लेस। ठीक, तो आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में क्या करना है, देखो cash from operating activity, cash from investing, ये सारा आप करेंगे। चलो आपा यहाँ पे कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी को स्टडी करने जा रहे हैं। जैसे कि आपने नेट प्रॉफिट उठाया पी एंड एल से, from profit and loss statement कह लो, कंपनी के लिए क्या वर्ड लगा देते हैं, statement. Profit and loss statement से प्रॉफिट उठाया आपने जितना भी है, उसमें आप ऐड करते चले जाओ कौन सी चीजें, non operating and non cash. क्या क्या जोड़ते चले जाएँगे आप, जैसे डेप्रीसिएशन करंट ईयर वाला, जैसे और जोड़ो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस रिटन ऑफ और goodwill written off, patent written off, करते हैं ना, loss on issue of debenture और discount on issue of debenture, discount on issue of debenture, ये सब चीजों को वापस ऐड, क्योंकि ये प्रॉफिट में कम हुई है, ये बिजनेस की ऑपरेटिंग चीजें नहीं है, नॉन कैश है। क्लियर? ऐड बैक कर दो इंटरेस्ट ऑन लोन गिवन या इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, ये बिजनेस का ऑपरेटिंग खर्चा नहीं है, इसे कर दो ऐड। कहां जाएगा ये? फाइनेंसिंग में ऐड। क्लियर? ऐड कर दो loss on sale of fix assets, कोई फिक्स असेट्स बेचने में लॉस आया तो उसे भी क्या कर दो? Add. Provision for tax, provision for tax या मेड या provision for bad debts made, provision for bad debts made भी क्या कर देंगे आप? कर देंगे। Profit on sale of, sale of fix assets, इसे क्या कर देंगे आप? लेस, क्योंकि ये बिजनेस की रूटीन इनकम नहीं, ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से रिलेटेड है, कर देंगे लेस। कोई इंश्योरेंस का पुराना क्लेम आ गया उसे भी क्या कर देंगे? लेस, क्योंकि वो बिजनेस का रूटीन इनकम नहीं। या कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस, क्या होता है extraordinary loss? Loss by theft, loss by fire, loss by earthquake, add. ये रूटीन का ऑपरेटिंग लॉस नहीं, इसको क्या कर देंगे आप? ऐड। ठीक है, कर दिया ये सारी चीजें, प्रोविजन फॉर टैक्स मेड। अब आप ना करंट असेट्स करंट लायबिलिटी में इंक्रीज डिक्रीज को एडजस्ट करेंगे। ये वही डायरेक्ट मेथड पे लाने की कोशिश, कैश सेल और कैश रिसीव फ्रॉम डेटर। देखो मान लो मैं कह दूं बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में आउटस्टैंडिंग सैलरी दे रखी है, पहले दे रखी थी 10, अब दे रखी है 12,000। 2,000 की आउटस्टैंडिंग सैलरी क्या होगी? और बढ़ गई, पहले 10 देने थे 12। तो इसका क्या मतलब है? 2,000 रुपए लोगों को आपने कम दिए। आपने जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट बनाई है उसमें आपने सैलरी करंट ईयर की डाली है, ऑपरेटिंग खर्चा एम्प्लॉइज बेनिफिट में डालते हैं ना, उसमें आपने सैलरी डाली है 24,000 और आपका नेट प्रॉफिट जो आया है सपोज 1 लाख आया है मान लो, या 2 लाख आया, तो 2 लाख प्रॉफिट निकालते वक्त आपने सैलरी कितनी कम की है प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में? 24,000। क्या आपने कैश 24,000 दिया है? बताओ, क्या कैश 24,000 पे दिया है? सैलरी 10 से बढ़ गई 12, 2,000 पे सैलरी इंक्रीज हो गई, हो गई।
इंक्रीज होगी। क्या आपने सैलरी चौबीस हजार दी? पी एंड एल में तो करंट ईयर की सैलरी आती है, करंट ईयर की सैलरी कितनी है? चौबीस हजार, जो पी एंड एल में आई वो तो आउटस्टैंडिंग है। क्या आपने कैश चौबीस दिया, क्या आपने ट्वेंटी सिक्स दिया, क्या ट्वेंटी टू दिया, ये बताओ, ऑप्शन आपके पास है। आप बैलेंस शीट वाली आउटस्टैंडिंग को माइंड में रखते हुए मुझे ये बताओ कि आपने सैलरी कैश कितनी दी होगी, बताओ कितनी कैश दी होगी आपने salary. Salary P and L में ट्वेंटी फोर थाउजेंड है, करंट ईयर के पी एंड एल में कितने रुपए है? चौबीस हजार, ठीक है। और आपने सैलरी कैश चौबीस दी, ये देखना है अपने को, चौबीस दी आपने, देखो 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 देखो, नेट प्रॉफिट निकालते वक्त चौबीस हजार रुपए खर्चा डाल दिया, लेकिन आउटस्टैंडिंग सैलरी कितनी दिखा रहा है? दस पहले दिखा रहा था, बारह अब दिखा रहा था, ठीक है। आपने क्या कैश चौबीस दिया, आपने कैश बाईस दिया, ट्वेंटी टू। आप सैलरी अकाउंट बनाओ ना, प्रॉब्लम पता है क्या, वही हमने टीवी में सैलरी पेड देखी है बाईस, दो हजार आउटस्टैंडिंग जोड़नी देखी है, जोड़ दो, चौबीस हो गए और दो हजार लाइबिलिटी में दिखा दिए। आप देखो ना सैलरी अकाउंट, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग कितने रुपए है? दस, क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग कितने रुपए है? बारह, टू बैंक मुझे पता नहीं, bye P and L account में कितने रुपए गए? चौबीस, वो करंट ईयर की सैलरी दी चाहे नहीं दी, करंट ईयर की सैलरी तो पी एंड एल में आएगी ना, कैश दो ना दो अलग बात है, खर्चे में चौबीस, तो इस साइड का टोटल करो थर्टी फोर, इधर भी कितना होना चाहिए थर्टी फोर, तो इससे बैलेंसिंग फिगर सैलरी कितने रुपए कैश दी आ गई? बाईस आ गई। आपने कैश बाईस दिया, दो हजार रुपए रोक लिया करंट ईयर का, तो पिछले साल दस देने थे, दो और जुड़ के, अब लोगों को कितने पैसे देने हैं टोटल? आपने लोगों को देने अब बारह हजार, सही है। लेकिन आपने पी एंड एल में प्रॉफिट निकालते वक्त तो कितने रुपए सैलरी दिखाई? चौबीस। आपने जो नेट प्रॉफिट ऑपरेटिंग एक्टिविटी में उठाया होगा, ए एक्टिविटी में नेट प्रॉफिट कितना उठाया? टू लाख।
इसमें सैलरी खर्चे में कितनी डाली आपने? 24। क्या 24,000 पे आपने दिया? आपने कितना दिया? 22। तो आप ये क्या करते हैं कि भाई इंक्रीज इन आउटस्टैंडिंग सैलरी, कितनी इंक्रीज इन सैलरी है? इंक्रीज इन आउटस्टैंडिंग सैलरी 2000 रुपए है, तो आप 2000 रुपए प्रॉफिट में क्या कर देते होते हैं? इंक्रीज इन करंट लायबिलिटी, क्या? आउटस्टैंडिंग सैलरी 2000 करते हैं ना। पता है इसका मतलब क्या है? क्योंकि आपने तो पी एंड एल में 24,000 रुपए खर्चा डाल दिया सैलरी का, रियल में कैश 24 गया है क्या? कैश कितना गया है? 22, तो वो तो 24 कट गया पी एंड एल में, तो प्रॉफिट 2 लाख आए, तो 2000 रुपए वो जोड़ दिया वापस, ताकि 24 घटाए 2 जोड़ दो, नेट कितना रह गया? 22। नेट 22 रह गया ना अपने आप, सही है। कंचन सोच रही है सर वही बताओ ना, इंक्रीज डिक्रीज हो गया बस ये, ठीक है ना, शॉर्टकट। चलो थोड़ा सा कई बार माइंड में कोई पूछ लेना ये क्या लॉजिक है, ये लॉजिक है, बुक्स में तो समझ आएगा नहीं, दिया ही नहीं हुआ, डायरेक्ट मेथड भी नहीं दिया हुआ, पर चलो थोड़ा सा आइडिया हो गया। हाँ डिक्रीज को बच्चा मिनट में समझ लेता है, क्रेडिटर कम हो गए तो कम करो, वो सारे का लिंक यही वाला है। अब मैं आता हूं अपना जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज को आप पढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग। चलो क्या आपने नेट प्रॉफिट उठाया, नॉन कैश नॉन ट्रेडिंग चीजें जोड़ दी, इनकम है नॉन ट्रेडिंग वो लेस कर दी, इन्वेस्टमेंट की इनकम, डिविडेंड की income, insurance claim, loss on sale of assets वापिस add, profit on sale of assets less, provision for tax made add, provision for bad debts made add, लेकिन प्रोविजन जो डिक्रीज हुआ है बैड डेट्स का तो वो इनकम में जुड़ा है, रिवर्स हुआ है, उसे क्या कर देंगे? माइनस। इतना काम करने के बाद आपको एक स्टेप और करना है ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के अंदर, क्या? करंट असेट्स करंट लायबिलिटी वाला, क्या प्लस क्या होगा? डिक्रीज इन करंट असेट्स या इंक्रीज इन करंट लायबिलिटी, क्या होगा? प्लस। मान लो बैलेंस शीट अभी मैं बता रहा था जो बैलेंस शीट, इसी बैलेंस शीट में डेटर होते 4 लाख, घट के कितने रह गए? 3। स्टॉक होता 1 लाख, बढ़ के हो गया 120। तो करंट असेट्स में रिवर्स चलेगा। डेटर कम होना अच्छी बात है, डेटर कम यानी करंट असेट्स कम होना मतलब पैसे आए हैं। 4 लाख से डेटर कम होके कितने रह गए? 3, तो लाख रुपए कैश आया होगा। और अगर स्टॉक बड़ा है तो ये क्या है, क्योंकि माल बड़ा है तो क्रेडिटर से खरीद के पेमेंट दी होगी, तो करंट असेट्स में उल्टा होगा। 20,000 स्टॉक बढ़ा उसे तो क्या कर देंगे? लेस।
और डेटर कम हुए वन लाख तो उसे क्या कर देंगे? ऐड। क्लियर? तो आपको क्या करना है, डिक्रीज इन करंट असेट्स को ऐड करना है और लेस क्या करना है, increase in current assets, decrease in current liability minus. Creditor कम हो गए, करंट लायबिलिटी है ना, कम हो गए तो क्या करेंगे, कम होएँगे, पैसा जाएगा माइनस। बाकी बढ़ेंगे तो क्या होगा, अभी आउटस्टैंडिंग सैलरी में दिखाया, बढ़ेंगे तो आपको क्या करना है, ऐड। अभी करके दिखाया ना आउटस्टैंडिंग सैलरी का। तो आपको ये क्यों करना है, ताकि आप कैश को सेट कर लो, कैश बिजनेस से कितना आया उसको सेट कर लो, इसलिए ये करते हैं। मैंने एक एग्जांपल करके दिखाया आउटस्टैंडिंग सैलरी वाला, क्लियर है? चलो बाकी इसकी सेपरेट क्लास है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में डिफरेंस देखने के लिए, अगर कोई डिटेल में जाना चाहे तो, तो चलो वो शेयर कर देंगे। लास्ट में आपने क्या करना है, टैक्स पेड, क्योंकि कैश तो गया ना टैक्स देने से, कैश गया, जितना टैक्स पेड है वो माइनस करो, चाहे एडवांस टैक्स पे किया है चाहे वो करंट ईयर का इनकम टैक्स पेड किया है, जितना पेड किया वो माइनस। कोई इंश्योरेंस क्लेम आया तो उसे क्या कर दो, इंश्योरेंस क्लेम, इंश्योरेंस क्लेम को क्या कर देंगे, प्लस, पैसा तो आई है ना, इंश्योरेंस क्लेम को क्या कर देंगे आप, प्लस। इसके लिए कोई और स्पेस नहीं है, इसलिए जनरली दुकान का स्टॉक का नुकसान हुआ है, पैसा आया है, क्या ये बिजनेस की रूटीन इनकम है? नहीं, लेस, पर पैसा तो आया है, कहीं तो जोड़ना है, ऑपरेटिंग में ही ऐड, टैक्स पेड ऑपरेटिंग में ही लेस, जितना प्रोविजन मेड है वो ऊपर क्या कर दिया, ऐड। ये सब करने के बाद एक्टिविटी ए का आंसर आ जाएगा, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी सोल्व हो जाएगा। क्लियर है? अभी मैं इसमें एक दो चीजें और ऐड करूँगा। बोलो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी सही है। अब ध्यान से देखो, जब मैंने आपको क्या दिया यहां पे, नेट प्रॉफिट दिया, नेट प्रॉफिट दिया, तब आपने सिर्फ पी एंड एल वाली चीजों को एडजस्ट किया, पर वो चीजें नहीं which is not the charge against profit, that is just appropriation of profit, वो चीजों को मैंने ऐड नहीं किया। कौन कौन सी? डिविडेंड, जर्नलिज्म में ट्रांसफर, उन चीजों को मैंने ऐड नहीं किया। अगर आपने बैलेंस शीट से डिफरेंस उठाया प्रॉफिट का, तो वो चीजें भी क्या करनी पड़ जाएँगी, ऐड। मैं ये कहना चाह रहा हूं, सुनो, देखो आपको बैलेंस शीट दे रखी है, बैलेंस शीट्स देखना, मार्च 23 और मार्च 22 की बैलेंस शीट है। रिजर्व एंड सरप्लस में पी एंड एल स्टेटमेंट का बैलेंस है। 3 लाख था, प्रॉफिट 5 लाख हो गया। कितना प्रॉफिट बढ़ा? 2 लाख का प्रॉफिट बढ़ा। जनरल रिजर्व, जो जनरल रिजर्व है वो जनरल रिजर्व पहले 1 लाख के थे, जनरल रिजर्व 1 लाख थे, अब 150 के हो गए। जनरल रिजर्व में कितना पैसा ट्रांसफर कर दिया आपने? 50,000। नीचे कहता है dividend declare during the year, साल के बीच में डिविडेंड डिक्लेयर किया 30,000। अब ध्यान दो, करंट ईयर का प्रॉफिट कितना है वो ऐसे नहीं पता लग रहा, वो बैलेंस शीट से डिफरेंस उठा के करंट ईयर के प्रॉफिट पे आओगे। इसके लिए पुराने टाइम में profit and loss appropriation account बनाया करते थे, कंपनी का ना बनाओ चाहे, पर चीज वही है। ओपनिंग बैलेंस बैलेंस शीट में कितने का है? 3 लाख। क्लोजिंग बैलेंस शीट बैलेंस में कितना बैलेंस है? 5 लाख। जैसे पार्टनरशिप में बनाते हैं। करंट ईयर का नेट प्रॉफिट कितना आ गया ब्रॉट डाउन होके? करंट ईयर का नेट प्रॉफिट नीचे दे रखा है, net profit of the year दे रखा है तो ठीक, मान लो नहीं दे रखा, मिसिंग है, तो आप ढूंढ सकते हो। क्यों? करंट ईयर का प्रॉफिट इधर आया, पता नहीं कितना आया, लेकिन ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व कितने प्रॉफिट हुए? Transfer to general reserve, general reserve 1 lakh से बढ़ के 150 हो गया तो 50,000 जनरल रिजर्व में डाले। डिविडेंड देखो नीचे कितना डिविडेंड पेड हुआ, 30, प्रॉफिट कम हुआ डिविडेंड, जैसे पार्टनर को सैलरी देते हैं वैसे 30। तो आप मुझे बताओ प्रॉफिट 3 लाख थे, 5 हो गए, बैलेंस शीट में प्रॉफिट 3 लाख से बढ़ के क्या हो गए 5, 2 लाख बढ़े in case of transfer to general of 50 and dividend distributed 30, तो भी 2 लाख बढ़ गए। तो इस साइड का टोटल करना अप्रोप्रिएशन का कितना आ गया 5,80,000। इधर भी कितना आना चाहिए 5,80,000, 3 लाख कम करो तो 2,80,000 क्या आ गया balancing figure, net profit for the year आ गया। दे रखा हो वेल, नहीं दे रखा था, इंटेरोगेशन लगा था, दे नहीं रखा था, तो मुझे क्या है 280 पे ऐसे आना पड़ा। अब आपकी बुक क्या करेगी, अगर वो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाएगी, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, अगर आपने net profit of the year उठा लिया, of the year, net profit 280 उठा लिया, तो क्या इस 280 में से जनरल रिजर्व कम हुआ है? या ये तो 280 before deducting general reserve and dividend है, तो इसमें डिविडेंड और जनरल रिजर्व जुड़ेगा नहीं, डिविडेंड पेड जुड़ेगा नहीं, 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 क्योंकि कम हुआ ही नहीं हुआ, नहीं हुआ ना। हाँ बस ठीक है। डिविडेंड पेड कौन सी एक्टिविटी में जाएगा? फाइनेंसिंग में। कितना डिविडेंड पेड है? 30, फाइनेंसिंग में जाएगा बस। दूसरा तरीका, अगर आप उठाते हो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी करने के लिए, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी के लिए difference in P and L from balance sheet, from balance sheet, आपको नेट प्रॉफिट नहीं, आपने बैलेंस शीट से डिफरेंस उठा लिया, 3 से कितना हो गया? 5, कितना डिफरेंस उठा लिया? 5 लाख माइनस 3 लाख 2 लाख। फिर आप करंट ईयर के प्रॉफिट पे आने के लिए जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कितने रुपए का है? 50,000 जोड़ोगे। डिविडेंड पेड कितने रुपए का है? 30। वो दोनों तीनों चीजें जो अप्रोप्रिएशन है जोड़नी पड़ेंगी। सी फाइनेंसिंग एक्टिविटी में तो डिविडेंड पेड ने जाना ही जाना है। डिविडेंड पेड कितने रुपए का है? 30। देखो 280 पे आना है, अगर तो आपने करंट ईयर के नेट प्रॉफिट 280 उठा लिए, फिर आपको जनरल रिजर्व डिविडेंड जोड़ने की जरूरत होगी नहीं, गलत हो जाएगा अगर जोड़े। अगर आपने बैलेंस शीट से डिफरेंस उठा लिया कि बैलेंस शीट में पहले प्रॉफिट कितने पड़े थे 3, अब कितने हो गए 5 लाख, यानी बैलेंस शीट में तो फिगर कौन सा जाता है, आफ्टर ऑल एप्रोप्रिएशन जाता है। तो अगर आपने वो टू एट टू लाख उठाया, फिर आपको जनरल रिजर्व वाला भी जोड़ना पड़ेगा और डिविडेंड भी। तो आप किस पे आ गए? अब भी, अब भी तो 280 पे आ गए। समझ आया ऑपरेटिंग एक्टिविटी का ये सिस्टम? बोलो। चलो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में किसी को डाउट? समझ आया? अब इसके बाद मैं चलता हूं एक्टिविटी बी, कौन सी? कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। हाँ जी, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कहां होती है? कृतिका बताएंगी। Where you can invest in the business. पैसा इन्वेस्ट होता है या तो फिक्स असेट्स में या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में। कौन सी दो चीजें हैं? मशीन, फर्नीचर और दूसरा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। इनसे रिलेटेड कमाई, इनकम भी क्या आपको करना है? सेल ऑफ मशीन या फर्नीचर, क्या करना है? प्लस पैसा है, प्लस लिखने की जरूरत नहीं है, बस ब्रैकेट लगा दो, माइनस है तो, वरना प्लस ही है। एक बात बताओ, चलो कृतिका बताएंगी।
Machine cost forty thousand, sold for fifty thousand. दस हजार रुपए का क्या आ गया? प्रॉफिट ऑन सेल। कितने रुपए का प्रॉफिट आ गया? टेन। यहां कितना आएगा? सेल ऑफ मशीन कितने रुपए आएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में? फोर्टी वाली फिफ्टी में बेची तो यहां फोर्टी थाउजेंड प्लस आएगा या फिफ्टी आएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में? हाँ जी लक्षिता बता रही है फिफ्टी। लक्षिता फिफ्टी, यस फिफ्टी, क्योंकि आया कैश कितना है? फिफ्टी, यस फिफ्टी। प्लस लिखने की जरूरत नहीं, कैश पचास आया, जैसे मर्जी आया आया। नंदिनी बताएंगी दस हजार फायदा आया, चालीस वाली पचास में बेची, ये टेन का क्या हुआ? यस, ये बिजनेस के प्रॉफिट में जुड़ गया होगा। क्या ये बिजनेस की रूटीन इनकम है? नहीं, ये प्रॉफिट क्या हो जाएगा? ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के अंदर माइनस हो जाएगा। कितने रुपए? दस हजार। सही है। आपकी पॉकेट में कैश कितना आया वो कहां लिखना है? ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। परचेज ऑफ फर्नीचर या मशीन क्या हो जाएगा? माइनस लगा देना। मान लो मैं कहता हूं बीस हजार का फर्नीचर खरीदा, मशीन खरीदी, माइनस कैश गया, कैश इक्विवेलेंट बेचोगे तो आएगा। सेल और purchase of non current investment, non current investment बेचोगे तो आएगा, खरीदे हो तो जाएगा। मान लो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट समझ गए ना, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, एक लाख वाली इन्वेस्टमेंट मैंने नाइंटी में बेच दी, एट्टी में बेच दी, तो यहां कितने रुपए आएंगे? एटी। लॉस कहां जाएगा? ऑपरेटिंग में। अगर मैं कहूं मैंने खरीदी टू लाख की तो माइनस कर दो non current investment. Marketable security नहीं, करंट इन्वेस्टमेंट या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं, क्योंकि वो तो किसमें चले गए? कैश इक्विवेलेंट में। सही है। इनकी कमाइयां भी इंटरेस्ट या dividend received on investment, investment की कमाई ऑपरेटिंग में से क्या कर दी थी? लेस, क्योंकि बिजनेस की रूटीन इनकम नहीं, पर पैसा तो आया, कहां जाके प्लस करना है आपने? इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। रेंट आया प्रॉपर्टी का, ऑपरेटिंग में से कम कर दिया, लेकिन कहां जाके ऐड करना है आपने? इन्वेस्टिंग में। समझ आ गई इन्वेस्टिंग एक्टिविटी? सिंपल है। फिक्स असेट्स यानी मशीन, फर्नीचर, बिल्डिंग, गुडविल खरीदोगे, खरीदोगे तो माइनस कैश जाएगा। गुडविल कम हुई तो क्या मीनिंग है?
हाँ जी सिमरन बताएँगी। गुडविल 4 लाख थी, अब 350 की रह गई, 50,000 गुडविल कम हो गई, क्या करूँगा? वो राइट ऑफ हुई है, कहां हो जाएगी ऑपरेटिंग में? ऐड। और अगर गुडविल 4 लाख से बढ़ के 5 होगी तो वो क्या है? परचेज। यानी मैं इसलिए बता रहा हूं कहीं गुडविल कम हुई हो और आप उसे सेल मान लो, गुडविल कम हुई हो तो सेल नहीं मानना, उसे क्या मानना है? Goodwill written off. Patent कम हुए तो क्या मानना है? Written off. पेटेंट बढ़े तो खरीदे हैं, गुडविल बढ़ी तो खरीदी है, इन्वेस्टिंग में माइनस होगा। ये गलती कर लेता बच्चा। हाँ मशीन है, मशीन है 4 लाख से रहेगी 3 लाख, कुछ नहीं है हिंट। मशीन 4 लाख से 3 लाख रहेगी, कोई हिंट नहीं, बेची के डेप्रिसिएशन कोई हिंट नहीं, क्या करूँ? दोनों में से कोई भी ट्रीटमेंट कर दें, एग्जामिनर गलत नहीं कर सकता। आप 4 लाख से मशीन 3 रहेगी तो डेप्रिसिएशन मान लो लाख रुपए का, ऑपरेटिंग में जोड़ दो, या आप में से कोई ये मान रहा है कि 4 की 3 रहेगी तो सेल मान लो लाख रुपए, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। क्लियर है? बोलो कोई डाउट? सही है? तो आपको उस थ्योरी को फॉलो करना है। क्लियर? तो उसके बाद थर्ड एक्टिविटी कौन सी आपकी? कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। हाँ जी, फाइनेंसिंग आपका काम है स्टील के प्रोडक्ट बेचने का, तो आपके स्टील से बिजनेस से रिलेटेड चीजें ऑपरेटिंग है, बाकी सब फाइनेंसिंग या इन्वेस्टिंग। देखो बिजनेस को फाइनेंस कौन करते हैं? हाँ जी नंदनी, बिजनेस को फाइनेंस, पैसा कहां से आएगा कंपनी के पास? शेयर से या डिबेंचर से या बैंक से लोन लोगे, यही सोर्स है। तो आपको शेयर, डिबेंचर या बैंक लोन से पैसा आया तो प्लस, गया तो माइनस। जैसे मैं कहता हूं रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर या रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर, क्या हो जाएगा? पैसा जाएगा, ब्रैकेट लगा देना, माइनस ना लगाओ, ब्रैकेट लगा देना। और अगर आप इश्यू करोगे इश्यू ऑफ शेयर्स या डिबेंचर्स या बैंक लोन टेकन, तो आप प्लस पैसा आएगा। चलो अब बताएँ, राहुल बताएँगे, हमने 1 लाख वाले शेयर, 1 लाख वाले शेयर इश्यूड एट 10% प्रीमियम, 10,000 प्रीमियम, 1,10,000 के शेयर इश्यू कर दिए, क्या ट्रीटमेंट होगा? ऐड हो जाएगा, ये कह रहे हैं 1,10,000 ऐड हो जाएगा सर, 1,10,000 कैश आया। प्रीमियम का क्या करूं? ये सिक्योरिटी प्रीमियम है, सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा रहेगा, ये ना कह देना ऑपरेटिंग में कम कर दो, क्या security premium P and L में जाता है? पड़ा रहता है, पड़ा रहता है। क्लियर? अब बताना, debenture issued face value 2 lakh at 10% discount 20,000, pocket में कितना पैसा आया? 180, पॉकेट में 180 कैश रिसीव हुआ। हाँ जी, कोई इंफॉर्मेशन नहीं, क्या करूं? नंदिनी बताएंगी क्या करूं। 2 लाख के डिबेंचर 10% डिस्काउंट पे इश्यू किए 20,000, 180 कैश आया, डिस्काउंट के बारे में कुछ नहीं बताया, डिबेंचर बस सीधा इतना ही लिख के क्वेश्चन छोड़ा है, क्या ट्रीटमेंट करूं?
वन एटी का ऐड हो जाएगा।
180 डिबेंचर का नंदिनी कह रही है ऐड कर दो, ओके। 20 डिस्काउंट का क्या करूं? कहां गया होगा डिस्काउंट? पी एंड एल में राइट ऑफ कर देते हैं ना लॉस या डिस्काउंट, कहां जाएगा? ऑपरेटिंग में। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ये 20,000 रुपए क्या हो जाएगा? क्लियर? और देखो बैंक से लोन लोगे तो पैसा आएगा प्लस, बैंक लोन चुका दोगे तो रिडेम्पशन जाएगा माइनस, शेयर इश्यू करोगे पैसा आएगा, प्रीमियम है तो जोड़ लो, डिस्काउंट है तो डिबेंचर पे काट लो, जितना कैश है वो लिखो, सही है। और सुनो, इन सबसे रिलेटेड खर्चे भी, यानी इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर या बैंक लोन पेड, जितना पेड है यहां माइनस होगा। डिविडेंड पेड, डिविडेंड पेड जितना डिविडेंड दिया, डिविडेंड क्या फाइनल भी लिखा हो सकता है, फाइनल डिविडेंड या इंटरिम डिविडेंड, या आपकी बुक की मानू तो प्रपोज डिविडेंड भी। जितना भी पेड है वो पैसा कैश गया है तो कहां माइनस होगा ये, वो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में माइनस हो जाएगा। जनरल जब किसी को कैश दिया नहीं जाता उसका कुछ नहीं, लेकिन डिविडेंड ये सब यहाँ पे कैश तो गया ना, interest on debenture, interest on bank loan, dividend paid, वो माइनस, फाइनेंसिंग एक्टिविटी आ जाएगी। तीनों का क्या करना है आपको, टोटल, ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बी और फाइनेंसिंग एक्टिविटी सी, तीनों का टोटल कर लेंगे तो ओपनिंग कैश में जोड़ लेंगे, कैश इक्विवेलेंट में क्या आ जाएगा, क्लोजिंग कैश। तो आपको लास्ट में ओपनिंग कैश या कैश इक्विवेलेंट लेना है। क्या आता है इसमें बता चुका हूं, क्या आता है, cash, bank balance, short term investment या कह दो करंट इन्वेस्टमेंट या मार्केटेबल सिक्योरिटी। ठीक, ये। और कई बार ना चेक किसी को दिया भी क्लियर नहीं हुआ तो वो माइनस का कैश है, वो चेक हो जाएगा क्लियर, वो माइनस का कैश है। तो आप ये लो, इसमें A plus B plus C तीनों एक्टिविटी का टोटल करो तो किस पे आ जाओगे आप, क्लोजिंग कैश और कैश इक्विवेलेंट पे आ जाओगे, जो कि हमारा क्या है, आंसर है। सही है, आंसर पे आ जाओगे क्लोजिंग कैश पे। सही है, याद रखना लोन टेकन जो लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी वो लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों ही केसेस में ये कहां जाने वाला है, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में। क्लियर भाई, लोन शॉर्ट टर्म को कैश इक्विवेलेंट नहीं मानना, शॉर्ट टर्म लोन हो चाहे long term loan, loan loan है, लोगे तो प्लस होगा फाइनेंसिंग में, रीपे करोगे तो फाइनेंसिंग में क्या होगा, लेस। और याद रखना बैंक ओवरड्राफ्ट दे दे तो ये भी क्या है, लोन ही मानना है। बैंक ओवरड्राफ्ट भी लोन है, क्योंकि ये ना क्या मानता है, कैश क्रेडिट लिमिट का ओवरड्राफ्ट मानता है, सीसी लिमिट। ये ना एक लोन है, जितना निकालना है उतना निकाल लो, लोन पास हो जाता है, तो वो उसका ही मानता है ये ओवरड्राफ्ट, सीसी लिमिट का, कैश क्रेडिट का। तो यानी ये लोन है, शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म, दोनों ही सिचुएशन में लोन बढ़ेगा तो टेकन है, घटेगा तो रीपेड है। कहां जाएगा ये, फाइनेंसिंग में। ये भी, ये जितने भी लोन है ये कहां जाएंगे, सी एक्टिविटी, कहां, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में। क्लियर? लेकिन इन्वेस्टमेंट में चक्कर है, शॉर्ट टर्म होगी या करंट होगी तो वो कैश इक्विवेलेंट है, लॉन्ग टर्म होगी तो वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी है। क्लियर? बोलोगे डाउट यहां तक? प्रोविजन फॉर टैक्स का आपको अकाउंट बनाना आना चाहिए। बैलेंस शीट दे रखी है दो साल की, देखो ये बैलेंस शीट मार्च 23 की और मार्च 22 की, यहां दे रखा है प्रोविजन फॉर टैक्स, पहले चालीस हजार था, अब पचास हजार, ठीक है, असेट साइड नीचे, और नीचे क्या कह रहा है एडजस्टमेंट में, चलो अब नीचे कह रहा है टैक्स पर, टैक्स पेड दे दिया, tax paid during the year, आपने टैक्स पेड कर दिया साल के बीच में, टैक्स पेड कर दिया साठ हजार रुपए का, ठीक है, या पैंसठ हजार का टैक्स दे दिया। अब आप प्रोविजन फॉर टैक्स का अकाउंट बनाओ, इंपॉर्टेंट है प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट क्या है, करंट लाइबिलिटी में पड़ा है, पर आप इसे करंट लाइबिलिटी वाला ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, ऑपरेटिंग में चेंज करते हैं, वहां नहीं, यहां लाओ। ओपनिंग बैलेंस कितना पड़ा है टैक्स का, बोलो ओपनिंग बैलेंस कितना पड़ा है? चालीस। क्लोजिंग बैलेंस कितना पड़ा है? पचास। आपने टैक्स पेड किया तो टू बैंक करके टैक्स पेड किया, कितना टैक्स पे कर दिया आपने? टैक्स पेड बोलो पैंसठ। क्या मतलब है? देखो ध्यान से सुनो, इसका मतलब टैक्स फोर्टी था प्रोविजन, पर आपको देने कितने पड़ गए? आपको देने पड़ गए सिक्सटी फाइव। आपने तो सोचा था चालीस का प्रोविजन बना लेते हैं, पच्चीस का प्रोविजन कम पड़ गया ना, और नेक्स्ट ईयर के लिए पचास चाहिए, तो इसका मतलब पच्चीस का प्रोविजन कम पड़ गया, नेक्स्ट ईयर के लिए पचास प्रोविजन, तो पी एंड एल से प्रोविजन कितना बना लें? सेवेंटी फाइव। ये पच्चीस कम कैसे बढ़ गया? आपने तो चालीस का प्रोविजन बनाया था, लेकिन टैक्स देना आ गया पैंसठ, अंदाजा गलत हो गया। इनकम टैक्स का चक्कर पता है क्या होता है? इस साल प्रोविजन बनाते हैं, नेक्स्ट ईयर फाइनल होता है तो पे करते हैं। आज आप कमाओ, टैक्स अगले साल भरो। इसी कई बार अंदाजा एस्टीमेट गलत भी हो जाता है कंपनी का। प्रोविजन फोर्टी का बनाया था, देने आगे सिक्सटी फाइव, तो पच्चीस का प्रोविजन कम पड़ गया और लो पी एंड एल से। नेक्स्ट ईयर का प्रोविजन कितना रखना है? फिफ्टी, तो सेवेंटी फाइव वैसे ही अपने आप आ जाएगा। इधर का टोटल करो कितने रुपए? वन फिफ्टीन। इधर भी कितना होना चाहिए? One fifteen. By profit and loss account provision made, कितना प्रोविजन हो गया? देखो चालीस कम कर दो एक पंद्रह में से, कितना? सेवेंटी फाइव थाउजेंड का प्रोविजन मेड। इधर सिमरन बताएंगी क्या करूं अब इसका ऑपरेटिंग इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग में टैक्स का। लो ऑपरेटिंग एक्टिविटी
प्रोविजन बनाया वो तो
कितना बनाया है? सेवेंटी फाइव। लास्ट ईयर का फोर्टी था प्रोविजन, ये देखो क्लोजिंग फिफ्टी है, लेकिन लास्ट ईयर का टैक्स अब जाके फाइनल हुआ, क्वेश्चन में दे रखा है टैक्स पेड कितना सिक्सटी फाइव, वो लिखा तो पच्चीस अपना पिछला टैक्स कम रह गया प्रोविजन, ठीक, नेक्स्ट ईयर का पचास चाहिए तो सेवेंटी फाइव। ये एक बैलेंसिंग फिगर भी आ सकता है। क्लियर? हाँ, अगर मेड ना देता, पेड ना देता तो बस अपा मानते लास्ट ईयर का फोर्टी पेड है, करंट ईयर का पचास मेड है। तो आप क्या करेंगे ऑपरेटिंग में प्रॉफिट में प्रोविजन फॉर टैक्स मेड को क्या करेंगे? ऐड। कितने रुपए का पी एंड एल से लिया है? सेवेंटी फाइव। कैश कितना दिया आपने? कैश दिया है सिक्सटी फाइव। तो जितना आपने पेड किया है टैक्स पेड, कितने रुपए का पे किया है?
प्रोविजन मेड 75, पैंसठ का टैक्स मेड किया, पेड किया, वो लेस भी ऑपरेटिंग में हो जाएगा। इसको अब increase in current assets current liability में नहीं लेके जाना टैक्स को, टैक्स का तो अलग अकाउंट बनाना है। जिन चीजों का अलग से ट्रीटमेंट है उन चीजों को करंट असेट्स करंट लायबिलिटी से बाहर मानो। जैसे कैश होता तो करंट असेट्स है, cash, bank, short term investment, marketable security, पर उनको कैसे मानना है? नॉन कैश, उनको सबको कैश इक्विवेलेंट में लेके जाना है। शॉर्ट टर्म लोन को करंट लायबिलिटी नहीं मानना, उसका लोन टेकन और रिपेड कहां लेके जाना है? फाइनेंसिंग। टैक्स को भी कहां लेके जाना है? Financing. Provision for bad debts made को भी जितना प्रोविजन मेड है वो क्या कर देंगे ऑपरेटिंग में? Provision for bad debts made add कर देंगे। क्लियर? तो ये ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग की गेम है, ये बनाओगे तो अपना चलेगा। बोलो यहां तक कोई डाउट? एक ब्रेक ले लें। Cash flow statement, तो Cash Flow Statement चल रहा था, <clears throat> देखते हैं। अब एक और चीज जो इसमें अक्सर काम आती है वो है फिक्स असेट्स का सेल परचेज डेप्रीसिएशन। वो देखना क्या है। मान लो बैलेंस शीट दी हुई है कंपनी की, उसमें लिखी है मशीन, मशीन लिखी है मार्च 23 और ये मार्च 22। मशीन थी 2 लाख की, अब मशीन पड़ी है 250 की। देखो अंदर कोई क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन दिख रहा है क्या? कोई क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन दिख रहा है अंदर? नहीं। तो इसका मतलब मशीन अकाउंट किस पे है? मशीन अकाउंट डब्ल्यूडीवी पे है। इसका मतलब अंदर कोई मशीन अकाउंट नहीं दिख रहा। डब्ल्यूडीवी मतलब डेप्रिसिएशन मशीन में से ही कम हुआ हुआ है। नीचे मुझे नोट में कहता है, कहता है during the year machine costing 50,000, 50,000 वाली मशीन बेच दी अपन ने, having book value 45,000 sold at 35,000।
आपने साल के बीच में एक मशीन बेच दी पचास वाली, जिसपे डेप्रिसिएशन कितना लगा हुआ था? पांच हजार, फोर्टी फाइव बुक वैल्यू वाली, कितने की बेच दी आपने? थर्टी फाइव थाउजेंड में। करंट ईयर का डेप्रिसिएशन ऑन मशीन देगा हमें कहां से पता, हमारे पास कोई एक्यूमुलेटेड थोड़ी है। हमें करंट ईयर का डेप्रिसिएशन सोल्व करके देगा कितने रुपए का है। सपोज करंट ईयर का डेप्रिसिएशन चालीस हजार का बता रहा है, क्लियर। अब आप मुझे बताओ मशीन कितने वाली, कितने में बेची, क्या हिसाब किताब है, इसके लिए आप कौन सा अकाउंट बना लोगे? आप बना लोगे मशीन अकाउंट। किस पे बनाओगे? डब्ल्यूडीवी पे। मशीन अकाउंट बनाना है आपने, किस पे बनाओगे? रिटर्न डाउन वैल्यू पे, क्योंकि हाँ जी नंदनी, क्यों? कॉस्ट पे बन ही नहीं सकता, अपने पास एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन और कॉस्ट है ही नहीं। बनाओ ओपनिंग डब्ल्यूडीवी बोलो कितने रुपए की? हाँ जी बताओ कितने रुपए की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी? ओपनिंग डब्ल्यूडीवी टू लाख की है। क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी बोलो कितने रुपए की है? क्लोजिंग डब्ल्यूडी टू फिफ्टी की है। ओपनिंग टू लाख, क्लोजिंग कितनी? टू फिफ्टी। और एंट्री बताओ क्या करूं? हाँ जी कृतिका बताएंगे, ये अकाउंट पूरा करवाओ, क्या करूं और? डब्ल्यूडीवी टू लाख, क्लोजिंग टू फिफ्टी, साल के बीच में एक मशीन जिसकी वैल्यू कितने रुपए थी? कॉस्ट, कॉस्ट पचास हजार थी, जिसकी बुक वैल्यू फोर्टी फाइव, वो थर्टी फाइव में बेच दी। क्या करूं? By bank, by bank sale कितने में कर दी? Thirty five thousand. Depreciation लिखूंगा कि नहीं ये बताओ? थर्टी फाइव में बेच दी वो तो ठीक है, डेप्रिसिएशन लिखूंगा कि नहीं? पचास वाली जिसकी डब्ल्यूडीवी फोर्टी फाइव थाउजेंड थी, कॉस्ट पचास हजार थी, वो बेच दी थर्टी फाइव में, तो बाय बैंक तो थर्टी फाइव हो गया। बाय डेप्रिसिएशन लिखूं पांच हजार? नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि पहले ही ये सेट किस पे है? ये डब्ल्यूडीवी, ये इस दो लाख में कितने जुड़े हुए हैं बोलो उस मशीन के? हाँ जी नंदनी, जो मशीन बेची है जिसका स्टेटस इधर दे रखा आपको, cost fifty, WDV forty five, book value और डब्ल्यूडीवी सेम है, सोल्ड फॉर थर्टी फाइव दे रखा है। आप मुझे बताओ वो इस टू लाख की ओपनिंग वैल्यू में कितने रुपए जुड़े हुए हैं उस मशीन के? फोर्टी फाइव, यस, डब्ल्यूडीवी, कॉस्ट नहीं, ये अकाउंट ही डब्ल्यूडीवी पे। फोर्टी फाइव के क्रेडिट थर्टी फाइव हुए हैं, तो दस हजार का बाय पी एंड एल क्या हो गया? लॉस। कितने रुपए? दस हजार। फोर्टी फाइव पूरे कर दिए। अब जब मशीन डब्ल्यूडीवी पे बनेगा, डेप्रिसिएशन की एंट्री क्या होती है? स्विच ऑफ करो, ऊपर ऊपर है।
हाँ जी, जब आप एक्यूमुलेट नहीं करते डेप्रिसिएशन को, नहीं करते एक्यूमुलेट, तो डेप्रिसिएशन की एंट्री क्या होती है? Depreciation account debit to fix assets. Asset में से कटता है ना डेप्रिसिएशन, तो ही डब्ल्यूडीवी आएगी। तो बाय डेप्रिसिएशन अकाउंट जो पी एंड एल के थ्रू डेप्रिसिएशन यहाँ आएगा कितने रुपए? बाय डेप्रिसिएशन वो चालीस हजार का दे रखा है फोर्टी। तो एक बात बताओ, टू लाख वाली डब्ल्यूडीवी में से आपने फोर्टी फाइव डब्ल्यूडीवी वाली बेच दी, बेच दी ना, सेल कर दी इतने वाली थर्टी फाइव में, और चालीस का क्या लग गया करंट ईयर का डेप्रिसिएशन। तो आपकी बैलेंस डब्ल्यूडीवी कितनी बचनी चाहिए थी मशीन की? वन फिफ्टीन ना, एक पंद्रह बचनी चाहिए। फोर्टी फाइव, फाइव थाउजेंड वाली बेच दी जितने में भी बेची गई, फोर्टी डेप्रिसिएशन, एट्टी फाइव काट के वन फिफ्टीन बचनी चाहिए। बट आपका क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी ढाई लाख दे रखा है, तो इसका क्या मतलब है? आपने परचेज ऑफ मशीन की है, इसका मतलब है वन थर्टी फाइव की आपने मशीन और खरीदी है, सही है। तो वैसे भी देख लो इस साइड का टोटल करना, टू फिफ्टी है प्लस फिफ्टी प्लस थर्टी कितना हो गया थ्री थर्टी फाइव। इधर भी कितना आना चाहिए थ्री थर्टी फाइव। टू लाख है तो टू बैंक अकाउंट यहां से क्या गई परचेज आ गई कितने रुपए की, परचेज वन थर्टी फाइव की आ गई बैलेंसिंग फिगर। कितने की परचेज आ गई एक लाख पैंतीस हजार। क्लियर, एक लाख पैंतीस हजार रुपए की परचेज आ गई। ये अकाउंट में कोई डाउट बना लोगे? अब चलो आप मुझे बताओ, आप मुझे ये बताओ, मैं एक्टिविटी ए में नेट प्रॉफिट लेके चलता हूं ना, वहां क्या करूं? एक्टिविटी बी जिसको क्या बोलते हैं इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, वहां इस मशीन का क्या करूं? ऑपरेटिंग एक्टिविटी में और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में क्या क्या करूं? हाँ जी बताओ मुझे ये ट्रीटमेंट, कंचन बताएंगी, बताओ। मैंने मशीन अकाउंट ही दे दिया सारा, आप मुझे बताओ ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्या क्या होगा, इन्वेस्टिंग फाइनेंसिंग में क्या क्या होगा। प्रॉफिट में ये कह रहे हैं loss on machine sold, sir दस हजार रुपये ऐड कर दो क्योंकि पक्का ये नुकसान प्रॉफिट एंड लॉस में गया होगा। और करंट ईयर का डेप्रीसिएशन ऑन मशीन कितने रुपए है, चालीस, ऐड कर दो। और
जो परचेज वन थर्टी फाइव है वो माइनस हो जाएगा।
परचेज ऑफ मशीन, ये कह रहे हैं सर माइनस कर दो, कितने की खरीदी? 135 की। और सेल ऑफ मशीन सर इसको क्या कर दो? ऐड, कितने रुपए? 35। बस नंदनी बताएँगी 5000 का जो पहले डेप्रीसिएशन लग चुका है उसका क्या? 50 कॉस्ट वाली जिसको थर्टी, फोर्टी फाइव डब्ल्यू डी बी थी, 35 में बेची, तो पास्ट में 5000 का डेप्रीसिएशन जो लग चुका है उसका यहां क्या होगा? उसका कुछ भी नहीं हुआ, करेक्ट। क्यों? क्योंकि वो आज लगाया गया डेप्रीसिएशन, पास्ट का है वो, उसका क्या करें आज? नो यूज, उसका कुछ नहीं। कई बार बच्चा जल्दबाजी में वो भी लिख जाता है। किसी को यहां डाउट है तो बोलो। हाँ जी लक्षिता, डाउट है कोई? कृतिका कोई डाउट? तन्मय समझ देख रहे हो ना? राहुल समझ आइए? अब एक और देखना, देखो इस क्वेश्चन में तो एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन था नहीं, अब मैं बना दूं इस क्वेश्चन में एक्यूमुलेटेड, यही क्वेश्चन मैं बदल रहा हूं, देखना बताना। Provision for depreciation on machine, कई बार लेस करके यहीं शो कर देता है, लेस करके यहां नहीं शो कर रखा, यहां दे रखा है प्रोविजन फॉर डेप्रीसिएशन पहले 70,000 का था प्रोविजन फॉर डेप्रीसिएशन, आजकल 1,05,000 का है। पहले 70 था, अब 1,05,000 का है, जिसकी कॉस्ट मशीनों की ये क्या है पक्का? फिर कॉस्ट देखो ध्यान से, क्वेश्चन बदल रहा हूं। कॉस्ट 2 लाख से बढ़ के क्या होगी? 250। एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन 70 से बढ़ के क्या हो गया? 1,05,000। जब एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन अंदर हो बैलेंस शीट के, चाहे वो लायबिलिटी में दिखाया हो चाहे लेस करके अंदर दिखा रखा हो, उसका मतलब असेट अकाउंट कॉस्ट पे है, डेप्रीसिएशन अलग से इकट्ठा किया जाता है। बाकी इंफॉर्मेशन वही यूज कर रहा हूं, क्या कि साल के बीच एक मशीन 50 वाली जिसपे डेप्रीसिएशन कितना लगा है, पहले 5, वो बेच दी 35 में, क्वेश्चन वही, और करंट ईयर का डेप्रीसिएशन गायब दे देता हूं, बदल देता हूं क्वेश्चन। लो, इसने करंट ईयर का डेप्रीसिएशन नहीं दिया, एक मशीन 50 वाली जिसकी बुक वैल्यू कितनी है 45, वो बेच दी कितने में? 35 में। अब आपको कहता है कि आप इस क्वेश्चन को, मैं पुराना सारा डिलीट मारता हूं, इसको दोबारा से करता हूं ये चीज।
लो मैंने डिलीट कर दिया पुराने वाला, ठीक है। अब करवाओ मेरे को। अब आप मशीन अकाउंट बनाएँगे और साथ में कौन सा अकाउंट बनाएँगे? अब मशीन के साथ आपको बनाना होगा मशीन अकाउंट। किस पे बनाओ अब? कॉस्ट पे। कॉस्ट पे मशीन अकाउंट बनाओ, साथ में क्या बनाओ आप? एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन ऑन मशीन, इसका अकाउंट जिसे आप प्रोविजन फॉर डेप्रीसिएशन भी कह सकते हैं। बताओ, हाँ जी शुरू करवाओ, क्वेश्चन शुरू करवाओ। कैसे? इसमें आप मुझे बताओ कि ओपनिंग मशीन कितनी? 2 लाख, क्लोजिंग मशीन कितनी? 250। तो ओपनिंग कॉस्ट मशीन में लिखूं कितनी? 2 लाख। क्लोजिंग कॉस्ट लिखूं, क्लोजिंग कॉस्ट कितने रुपए दे रखी है? 250, ठीक है। डेप्रीसिएशन बोलो कितना दे रखा है ओपनिंग क्लोजिंग? 70,000 और क्लोजिंग एक पांच। डेप्रीसिएशन किस साइड लिखा जाएगा? क्रेडिट बैलेंस होता है। ओपनिंग बैलेंस ब्रॉट डाउन 70 और क्लोजिंग बैलेंस कैरी डाउन कितना? 1,05,000। अब करवाओ, इसमें क्या करूं? ये लिखने के बाद मुझे कह रहा है नीचे 50 वाली जिसका डेप्रीसिएशन 5 था, डब्ल्यू डी वी 45 वाली कितने में बेच दी? 35,000 में। बोलो क्या करूं इसका, करवाओ ट्रीटमेंट।
मशीन है वो लिख देंगे।
मशीन बेची कितने की आपने? बाय बैंक अकाउंट सेल कितने में कर दी? 35,000 में बेच दी। बेच दी। क्या सीधा लॉस डालना ठीक रहेगा 10,000 में? गलत। इसमें कितनी जुड़ी हुई है? इसमें तो कॉस्ट ऑफ मशीन सोल्ड 50 है ना, कॉस्ट ऑफ मशीन सोल्ड 50 है क्योंकि अकाउंट कॉस्ट पे बन रहा है। आपने बाय बैंक 35 किया, अभी 15 का लॉस दिख रहा है ऐसे तो नहीं नहीं नहीं, क्या करूं? हाँ जी सिमरन बताएँगे।
पाँच हज़ार तो वहाँ से डेप्रिसिएशन आ गया।
खत्म करो, जो मशीन ही ना रही उसका डेप्रीसिएशन संभाल के रखेंगे नहीं, खत्म खत्म। हाँ जो मशीन बेच दी उसका 5000 डेप्रीसिएशन खत्म कर दो। क्या करो यहां? टू मशीन अकाउंट, क्या चीज है ये? Accumulated depreciation on machine sold. जो मशीन बेची उसका एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन कितने रुपए? 5। यहां टू मशीन अकाउंट है, मशीन अकाउंट में क्या आएगा बाय? एक्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन 5। क्या चीज है ये? Accumulated depreciation on machine sold.
अब देखो 50 वाली पे 5 का 50 इसमें जुड़े हुए हैं, देखो ये, ये मैं कह ही रहा था आपको, 50 जुड़े हुए हैं, देखो 5 क्रेडिट हो गए, कितने की रहेगी 45, 35 में बेच दी तो by profit and loss account loss कितने रुपए का आ गया, 10,000 रुपए का। 50 पूरे कर दिए ना, वो 50 की जुड़ी हुई है ओपनिंग, 5 का डेप्रीसिएशन क्रेडिट हो गया 45, 35 कैश आ गया, 10 क्या हो गया लॉस, पूरे कर दिए 50। क्लियर। अब आप एक बात देखो, मशीन की ओरिजिनल कॉस्ट 2 लाख थी, थी 50 वाली कॉस्ट गई, 150 रहनी चाहिए, पड़ी कितनी है 250। इसका मतलब तो ये निकला कि आपने 2 बैंक करके और खरीद ली, इसका मतलब कितने वाली और खरीद ली आपने, बैलेंसिंग फिगर कितने वाली खरीद ली, 1 लाख वाली मशीन और ले ली आपने, सही है। हाँ जी कंचन, इसको पूरा करवाओ, और चीजों का क्या करूं, 1 लाख की मशीन खरीद तो आ गई, क्यूमुलेटेड डेप्रीसिएशन अकाउंट का क्या करूं, देखो 70 में 5 डेप्रीसिएशन खत्म हो गया क्योंकि वो मशीन गई, 65 डेप्रीसिएशन पड़ा होना चाहिए, पड़ा 1,05,000 पड़ा है, इसका मतलब 40 का डेप्रीसिएशन कहां से आ गया, और इसका मतलब करंट ईयर में और लगा, by profit and loss account क्या करंट ईयर का डेप्रीसिएशन, बैलेंसिंग फिगर कितने रुपए 40 आ गया। क्लियर। एंट्री क्या होती है, depreciation account debit to accumulated depreciation account 40। अगली एंट्री क्या होती है, जब ये पी एंड एल में जाता है, profit and loss account debit to depreciation account, ये पी एंड एल में जाता है, कितना 40। दोनों एंट्री को मिलाओ तो क्या बनता है, P and L to cumulative depreciation, तो उसी में तो किया है credit by P and L 40। Clear. तो आप अब आपके सामने सारी पिक्चर है। अब आप मुझे ना ये दोनों अकाउंट माइंड में रखते हुए एक्टिविटी ए और एक्टिविटी बी में ऑपरेटिंग एक्टिविटी और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इनमें इस मशीन का क्या करूं ये बताना है आपने। नेट प्रॉफिट लेके चले और इसका ट्रीटमेंट बताना है, क्या करूं बोलो। हाँ जी बोलो।
जो लॉस हुआ वो तो ऐड
Loss on machine sold, loss on machine sold कितने रुपए का लॉस है, 10,000 ऐड। और करंट ईयर का डेप्रीसिएशन मशीन पे कितने रुपए, 40 ऐड। 5,000 का कुछ करेंगे नहीं। इधर आ जाओ, हाँ बिल्कुल, सेल ऑफ मशीन कितने रुपए, 35।
Purchase of machine minus कर देंगे कितने रुपए की? वन लाख। अब माइनस का साइन ना लगा के ब्रैकेट लगाया करो और प्लस ना लगाना, जो ब्रैकेट नहीं लगी तो वो प्लस ही है। समझ आया? दो तरह से दे सकता है मशीन अकाउंट, कॉस्ट पे और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन स्टाइल से। मैंने दोनों बता दिए ताकि कोई दिक्कत इसमें ना आए। कोई डाउट? समझ आया ये? अब आ जाओ थोड़ा आगे, प्रपोज डिविडेंड। वैसे तो प्रपोज डिविडेंड नाम की चीज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर के अकॉर्डिंग खत्म हो चुकी है। There is no propose dividend right now, कोई प्रपोज डिविडेंड नहीं है। लेकिन क्योंकि बुक्स खींचे जा रही हैं पुराने कंसेप्ट को तो दिया हुआ है, दो तरह से दिया हुआ है, ये भी बड़ी हैरानी की बात है बुक्स में। मैं दोनों बता रहा हूं, बाई चांस ऐसे ही है जो बुक्स में चल रहा है ना वही सीबीएसई वाले उठा के कॉपी मार देते हैं कई बार कंसेप्ट ना देखते हुए, इसलिए मैं वो बुक वाला बता रहा हूं। ऐसा है आपको बैलेंस शीट में भी दिया हो सकता है, देखो ऐसे क्या मार्च 23 और मार्च 22 यहां दे रखा है करंट लाइबिलिटी में प्रपोज्ड डिविडेंड दस हजार और ये दे रखा है पंद्रह हजार। अगर तो ऐसे दे रखा है लाइबिलिटीज में, लाइबिलिटी में पुराना कंसेप्ट कि प्रपोज करके छोड़ दिया, अगले साल पे कर दिया, तो इसका मतलब पिछले साल पी एंड एल से कितना लिया गया? पंद्रह। लास्ट ईयर क्या एंट्री की? P and L to propose dividend appropriation account में कितने रुपए? पंद्रह। लेकिन अब इस साल मार्च 23 वाले में पेमेंट होगी उसकी, लेकिन ये दस क्या करंट ईयर में प्रपोज किया गया है। तो आपको क्या करना है, in current year, in current year क्या हुआ है, लास्ट ईयर का प्रपोज डिविडेंड पेड हुआ है, कितने रुपए कैश पे हुआ? पंद्रह हजार। क्लियर? और करंट ईयर का दस हजार प्रपोज डिविडेंड क्या है? Propose dividend propose in current year, dividend propose in current year. इसकी एंट्री हुई P and L appropriation debit to propose dividend, कितने रुपए हुई अभी अभी? ये हुई दस हजार। यानी कहने का मतलब ये पे नहीं हुआ, ये अगले साल पे होगा, अभी प्रपोज हुआ है। पिछले वाला पिछले साल के पी एंड एल में आ गया, अब क्या होगा? पेड। इसकी एंट्री तो क्या हुई होगी? प्रपोज डिविडेंड लास्ट ईयर वाला डेबिट कितने रुपए? पंद्रह हजार टू बैंक। तो आपको इतना ध्यान रखना है, तीन एक्टिविटी है। एक्टिविटी ए कौन सी है? ऑपरेटिंग एक्टिविटी। और एक्टिविटी कौन सी? सी कौन सी? Financing activity. इसमें अगर करंट ईयर का प्रॉफिट दे रखा है तो डिविडेंड का कोई काम नहीं, क्योंकि डिविडेंड तो बाद में घटता है करंट ईयर प्रॉफिट में से, बाद में। अगर मैंने कौन सा दिया? डिफरेंस इन P and L in balance sheet, balance sheet का डिफरेंस उठाया तो मुझे प्रपोज डिविडेंड करंट ईयर वाला मेड कितने रुपए है, 10, वो ऐड करना है। प्रॉफिट अप्रोप्रिएशन में डाला है, जनरल रिजर्व ट्रांसफर करते हैं जैसे, और डिविडेंड लास्ट ईयर का प्रपोज डिविडेंड पेड है, लास्ट ईयर का प्रपोज डिविडेंड क्या है, पेड, कितने रुपए का लास्ट ईयर का, 15। क्लियर? करंट ईयर का 2023 वाला मेड प्रॉफिट में जोड़ा और लास्ट ईयर का पेड फाइनेंसिंग में लेस। लेकिन अगर प्रॉफिट में वर्ड है net profit of the year तो फिर ऑपरेटिंग में भी जोड़ना नहीं। अगर बैलेंस शीट से डिफरेंस उठा रहे हैं पी एंड एल वाला डिफरेंस तो वो अप्रोप्रिएशन वाला है, उसमें ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व भी जोड़ना है और डिविडेंड भी। सही है। तो करंट ईयर का मेड प्रॉफिट में जुड़ेगा, लास्ट ईयर का पेड कहां आएगा? ये एक थ्योरी। दूसरी थ्योरी जो आपकी बुक्स में प्रपोज डिविडेंड की लगा रखी है वो बैलेंस शीट में देता ही नहीं। बैलेंस शीट है ना, वो घबरा गए बुक राइटर, बात कुछ नहीं, वो समझे जब रूल आ गया भी आजकल ये बैलेंस शीट में नहीं आता तो उन्होंने बैलेंस शीट में तो देना बंद कर दिया, नहीं आता, लेकिन अब करें क्या इसका, तो उन्होंने क्या नया तरीका ढूंढ लिया। कहता सर ये कॉन्टीजेंट में होगा शायद, क्या उन्होंने कॉन्टीजेंट लाइबिलिटीज में दिखाना शुरू कर दिया। लाइबिलिटी होती है क्या? प्रॉफिट बांटना है किसी को, लाइबिलिटी है क्या? प्रॉफिट का शेयर देना है, लाइबिलिटी है। एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट कब दोगे? जब प्रॉफिट होंगे। लाइबिलिटी तो वो होती है जो देनी ही पड़ती है, प्रॉफिट हो चाहे ना हो। कहां से लाइबिलिटी आ गया ये? पर दिया हुआ है, क्या करें, बुक्स में लपेटा हुआ है, दो दो अलग अलग कंसेप्ट। आगे स्टार्टिंग क्वेश्चन में वो पुराने वाला, आगे जाके कॉन्टीजेंट में, चलो जो दिया हुआ है वो बता रहा हूं। मार्च 23 और मार्च 22 प्रपोज्ड डिविडेंड कॉन्टीजेंट लायबिलिटी में दे रखा है। मान लो ये 7000 और ये 10, इसका कुछ नहीं करना, not to be used, क्योंकि रूल ही आ गया जब डिविडेंड दोगे तभी एंट्री होगी पी एंड एल की। तो भैया डिविडेंड पिछले वाला अब देंगे ना, तो वो पी एंड एल में एंट्री किसकी हुई होगी? इंटरिम डिविडेंड की तरह क्या एंट्री हुई होगी? P and L appropriation account debit 10,000 to propose dividend 10। अगली एंट्री क्या हुई होगी? पेड भी यही हुआ, प्रपोज डिविडेंड 10 टू बैंक, पेड भी कौन सा हुआ? यही वाला 10 हुआ। सही है। तो इसका मतलब करंट ईयर वाले की एंट्री अगले साल करेंगे, पिछले वाले को मेड और पेड एक ही बात है। अब आप ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्या करेंगे और आप फाइनेंसिंग एक्टिविटी में क्या करेंगे, वही जैसे डिविडेंड का, इंटरिम डिविडेंड का करते हैं। प्रपोज डिविडेंड पेड कितने रुपए का लास्ट ईयर वाला, 10। प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन का डिफरेंस उठा रहे हो तो प्रपोज डिविडेंड ऐड भी कितना, 10।
समझ गए? लास्ट ईयर वाला मेड भी और लास्ट ईयर वाला पेड भी है। किसी को डाउट इसमें? बोलो कोई डाउट? हाँ जी बोलो। कर दिया, ये देखो फाइनेंसिंग एक्टिविटी में लेस कर दिया दस, ऑपरेटिंग में ऐड भी दस। इंटरिम डिविडेंड या प्रपोज डिविडेंड का सेम ट्रीटमेंट हो गया। इंटरिम तो एक ही फिगर दिया होता है, अब ये पिछले वाला करंट वाला, करंट का कुछ नहीं करना आपने, क्योंकि वो तो अगले साल होगा जो होगा। पिछले वाले का अब पेमेंट होनी है, इसलिए वो मेड भी पी एंड एल से और पेड भी। Interim like, like, like interim dividend, बिल्कुल वैसे मेड भी और पेड भी, ऑपरेटिंग में ऐड, फाइनेंसिंग में लेस। बोलो कोई डाउट? समझ आई ये बात? कोई प्रॉब्लम इधर? तो देखो एक और बात इसमें कैश फ्लो में कई बार कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनसे कैश पे फर्क नहीं पड़ता। मान लो इक्विटी कैपिटल देखना, इक्विटी कैपिटल बारह लाख है आज, पहले आठ लाख थी, ठीक है। लैंड पांच लाख थी, लैंड आठ लाख की होगी। मुझे कहने लगा land purchase for rupees three lakh, four rupees three lakh and shares, कौन से share? Equity shares issued by company in full consideration of land. Land ली, बदले में क्या दे दिए? शेयर। जर्नल एंट्री क्या हुई होगी बोलो? लैंड अकाउंट डेबिट तीन lakh to equity share capital account तीन लाख, ये एंट्री हुई होगी। इसका ट्रीटमेंट करवाओ, बाकी सब चीजें भूल जाओ। लो ये, ये कर देते हैं, करो। हाँ जी, लैंड खरीदी, बदले में क्या दे दिए? तीन लाख रुपए के शेयर दे दिए। ये कह रहा है क्वेश्चन में तीन लाख के शेयर दे दिए, इसका क्या ट्रीटमेंट होगा बोलो? Land account debit to share capital तीन लाख, इसका ऑपरेटिंग में, इन्वेस्टिंग में, फाइनेंसिंग में क्या ट्रीटमेंट होगा बोलो?
लैंड आई नॉन कैश, शेयर गए नॉन कैश, 3 लाख। लैंड तो होगी पूरी 5 और 8, लेकिन शेयर 8 से 3 तो पता लग गया कैसे बढ़े, 1 लाख के और कैसे आए, शेयर इश्यू किए होंगे तो आपको issue of equity share capital कितने रुपए, लाख रुपए किसमें ऐड करना है, फाइनेंसिंग। 3 लाख का कोई ट्रीटमेंट नहीं करना क्योंकि दोनों ही नॉन कैश आइटम है, दोनों ही नॉन कैश आइटम है, जो डेबिट है या जो क्रेडिट है, कैश पे कोई इफेक्ट नहीं। क्लियर? बाकी अदरवाइज देन कैश जो है वो है। ऐसी कई बार होता है डिबेंचर इश्यू करता है, बदले में मशीन ले लेता है, कोई इफेक्ट नहीं। लोन चुका रहा है, बदले में शेयर दे रहा है, कोई इफेक्ट नहीं, ठीक है ना। Short term loan, long term loan कोई भी चुका रहा है, बदले में डिबेंचर या शेयर इश्यू देके, कोई इफेक्ट नहीं। क्यों? क्योंकि वो दोनों ही क्या है, नॉन कैश आइटम है। समझ आई बात? बोलो यहां तक कोई डाउट? ठीक है, तो अपने को तीनों एक्टिविटी बनानी है। ठीक है, एक आधा क्वेश्चन देखें, बुक है, यहां से भी चल जाएगा काम। चलो एक दो चीजें बताना। आपकी जो बुक है डीके गोयल की बुक का ये प्रिंट है, डीके गोयल, ठीक है, यहीं से देख लो क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइडेंटिफाई करो ये क्या है, इंटरेस्ट पेड क्या है, यहीं से देखो इंटरेस्ट पेड, हाँ फाइनेंसिंग है ये, फाइनेंसिंग। मानो आपका बिजनेस बैंक वाला नहीं है, बैंक के लिए ऑपरेटिंग होती है फाइनेंसिंग। इंटरेस्ट पेड, वैसे ना बैंक के लिए इंटरेस्ट रिसीव ऑपरेटिंग इनकम है, इंटरेस्ट पेड उसके लिए भी क्या है, फाइनेंसिंग, क्योंकि बैंक लोन देता है और इनकम कमाता है इंटरेस्ट, ठीक है ना। तो अक्सर ये होता है। हाँ अगर बैंक लोन लेता है तो बहुत बड़े लेवल पे लेता है, आरबीआई से लेगा, सरकार से लेगा, ऐसे। चलो उनके लिए इंटरेस्ट ऑपरेटिंग हो सकता है, आपके लिए financing. Interest paid on long term loan, finance company के लिए तो क्या मान लो, ऑपरेटिंग, लेकिन नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए क्या मान लो, फाइनेंसिंग। सही है, आगे चलो। इंटरेस्ट रिसीव नॉर्मली क्या, इन्वेस्टिंग, आम कंपनी के लिए इन्वेस्टिंग है। Interest receive on investment by bank, देखना बाय बैंक, बैंक के लिए क्या है ये, बैंक है, bank operating. Interest receive on investment by manufacturing company, भैया मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हो, आपके लिए कौन सी एक्टिविटी है, इंटरेस्ट ऑपरेटिंग नहीं है, investing. Dividend receive investing, share debenture पे पैसा लगाते हो तो इनकम आती क्या है, investing. Dividend receive by mutual fund company, okay ये कौन सी कंपनी है, bank like mutual fund company, जैसे यूटीआई एक म्यूचुअल फंड चलाता है, और भी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर का म्यूचुअल फंड है, वो आपका पैसा आगे लगाते हैं, तो उनका काम ही इसी तरह का है, तो उनके लिए operating. Purchase of investment, point number 8, investing, investment long term मानना, क्योंकि करंट हुई तो वो परचेज सेल उसकी आएगी नहीं। सुन लो, करंट इन्वेस्टमेंट की सेल परचेज का कुछ नहीं करना, क्योंकि वो तो ऑपरेटिंग ही मानो, वो सही है, वो तो ओपनिंग क्लोजिंग कैश में आ जाती है इन्वेस्टमेंट, शॉर्ट टर्म वाली या करंट वाली। तो कौन सी इन्वेस्टमेंट? लॉन्ग टर्म, वो इन्वेस्टिंग में जाती है, ना बोले तो लॉन्ग टर्म मान लेना। चलो, purchase of investment by finance company, इनके लिए ऑपरेटिंग मान सकते हो, इनका काम है। Purchase of investment by non finance company, investing. Bank balance opening closing cash equivalent में जाता है, वो किसी एक्टिविटी में नहीं। Short term deposit in bank, यानी ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है, ये ओपनिंग क्लोजिंग कैश इक्विवेलेंट में जाएगा। बैंक ओवरड्राफ्ट, लोन है ये, loan, loan CC limit, cash credit, तो ये किसमें जाता है? फाइनेंसिंग में। Marketable security opening closing cash और कैश इक्विवेलेंट में जाएगा, सही है। इन्वेस्टमेंट एफडी क्या होती है? 2 साल के लिए, 5 साल के लिए जमा कर दी, that is investment. आप नीचे कवरिंग नोट लगा के भी लॉन्ग टर्म पर्पस से इन्वेस्टमेंट है। एफडी कोई 10 दिन 15 दिन के लिए 5 दिन के लिए नहीं करोगे आप नॉर्मली। अगर आपकी, आप नोट ये देते हो कि ये तो क्या शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए है, तो वैसे इन्वेस्टमेंट ही मानो। नहीं, बट फिर भी वो ना कई अक्सर कई बैंकों में तो लॉकआउट ही है, नहीं होता, और जनरली अपनी इंटेंशन भी नहीं है। आप एक बात बताओ, लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए मैंने किसी कंपनी में लगा दिया, बेच तो उसको भी सकता हूं, पर मेरा इरादा तो नहीं है ना। एक चीज याद रखना, बुक्स में नहीं है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कोई बाहर का आदमी आके बताएगा क्या? आपकी मैनेजमेंट ने डिसाइड करना है whether investment is long term और शॉर्ट टर्म। एक कंपनी के पास 4 साल से शेयर पड़े हैं, बेचने की कोशिश कर रही है, इन्वेस्टमेंट की है उसने, बिक नहीं रहे, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, तो क्या वो अब लॉन्ग टर्म एसेट होगी? नहीं, आज भी वो बिका हुआ है, बिक नहीं रही तो क्या हुआ? आपके तो इरादा बेचने का है, वो क्या है? Short term investment. Closing stock में माल पड़ा है, 4 एसी बचे पड़े इलेक्ट्रॉनिक्स वाले के पास, इलेक्ट्रिकल शॉप के पास, बेचने की कोशिश कर रहा, 3 साल से बिके नहीं, तो क्या वो फिक्स असेट्स हो जाएगा? नहीं, वो क्या रहेगा? करंट। इंटेंशन आपको पता है आपकी क्या है। लॉन्ग टर्म मानना है, लंबे टाइम बाद बेचेंगे। फिर भी कई बार मजबूरियां होती हैं। एक बंदे ने पैसा जमा करवाया था कि बच्चे की शादी पे काम आएगा, लेकिन कोई बीमारी घर में और प्रॉब्लम आ गई, पैसा निकाल लिया, कहता है शादी बाद में होगी, पहले सही रहेगा तो ही है, इस पे खर्चा करो, निकाल लेगा वो पैसे, वो कभी भी हो सकता है। चलो जी आगे, हर आदमी को लाइफ में हर चीज के दो प्लान ही बना के चलने चाहिए, ये नहीं तो वो, क्योंकि अल्टरनेटिव जरूरत होती है मौके पे, कई बार एक प्लान फेल हो जाता है। तो चलो परचेज ऑफ शेयर और ये क्या है, डिविडेंड इंटरेस्ट, ये सारी बातें अपन ने कर ली। ये आगे भी question, discount receive from supplier, question number 3 में परचेज ऑफ शेयर क्या है, investing, buyback of equity share financing, payment दे दी वापस, payment of share issue expenses share financing में ही माइनस होगा, और जो राइट ऑफ हुआ है वो ऑपरेटिंग में क्या होगा, ऐड, जितना कैश दिया वो financing. Discount allowed to customer, भैया ये तो रूटीन में डिस्काउंट दिया है, नो ट्रीटमेंट, इसका कोई ऑपरेटिंग है ये, और ये खर्चा गलत ही नहीं है तो जोड़ूं क्यों ऑपरेटिंग में, कोई ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं। डिस्काउंट नो ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड, इसका कोई एडलेस नहीं करना, ये ऑपरेटिंग ही है, सही है ना। अगर मैं आपको कह दूं सैलरी दे दी, सही है भैया सैलरी दे दी, उसको क्यों एड बैक करूंगा, गलत चीजों को एड बैक करूंगा ना। Increase in balance sheet balance of cash credit, ये क्या है, ये लोन टेकन है, लोन बढ़ गया, लोन बढ़ गया तो क्या ये लोन टेकन हो गया, financing. Repayment of loan financing minus होगा, ये प्लस होगा, ठीक। Repayment of short term loan, ये भी क्या है, फाइनेंसिंग, क्या होगा, minus. Proceed of short term borrowing, loan taken है, ये लोन टेकन है, क्या होगा, प्लस, कहां जाएगा, financing. Dividend paid on preference share, financing minus होगा। Short term deposit in bank, इसे ना शॉर्ट टर्म डिपॉजिट को आप करंट इन्वेस्टमेंट मान लो, और ये कहां चला जाएगा, कैश इक्विवेलेंट में, इसका फिर कोई ट्रीटमेंट करने की जरूरत नहीं, नो ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड, फिर कोई ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होगी। Rent receive by company whose main business is real estate business, हाँ काम है रियल एस्टेट का, तो भैया ये क्या होगी, ऑपरेटिंग आइटम है, सही है, लेस नहीं करनी, सही है, ऑपरेटिंग इनकम है ये। रेंट रिसीव बाय कंपनी जिसका मेन बिजनेस मैन्युफैक्चरिंग है, उसके लिए कौन सी इनकम है ये, इन्वेस्टिंग, उसके लिए इन्वेस्टिंग, सही है, कर लोगे ना। तो काफी क्वेश्चन तो इसी चीज की डिस्कशन से रिलेटेड है। अब जैसे देखो, अगर मैं कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी पूछूं आपसे, प्रॉफिट कितना दे रखा है नीचे, प्रॉफिट कह रहा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना दे रखा है, 1,30,000। अगर ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाऊं और मैं आपको कहूं नेट प्रॉफिट कितना दे रखा है, 1,30,000, तो एड लेस करो, बताओ डेटर, डेटर देखना 22 बाद में 50 से 40 के रह गए, डेटर क्या हो गए 10,000 रुपए कम, तो क्या कर दोगे डेटर, ऐड हो जाएंगे, पैसा आया होगा। करंट असेट्स में उल्टा चल रहा है, रिवर्स, लेस हुई तो ऐड, इंक्रीज हुई तो लेस। करंट लाइबिलिटी में स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल, इंक्रीज तो ऐड, डिक्रीज तो लेस, वजह बताई थी। चलो बीआर 10 से 12 पांच सौ हो गए तो क्या बीआर लेस करो, क्योंकि ये क्या हो गए 2500 रुपए बढ़ गए। आगे चलो, क्रेडिटर 25 से कितने रह गए क्रेडिटर 20, डिक्रीज इन क्रेडिटर 5000 रुपए क्या हो गए, कम तो कम करो। फिर कहता आउटस्टैंडिंग खर्चे 800 से 1000, इंक्रीज इन आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितने रुपए बढ़ गए, 200 रुपए। फिर कह रहे बीपी 40 से 25, decrease in BP current liability है 15,000 रुपए कम तो कम करो। आगे पढ़ो last, accrued income current asset है ना, 6 से 7 होगी तो बड़ी है तो minus, increase in accrued income एक करंट असेट्स है, वो इंक्रीज हुई है तो क्या करो माइनस, और कुछ है नहीं, टोटल करो कितना बन गया बताओ, 130 था, 10,000 रुपए ऐड कर दो, 2500 लेस कर दो, 5000 लेस कर दो, 200 ऐड कर दो, 15,000 लेस कर दो और 1000 लेस कर दो, एक सोलह सात सौ, one sixteen seven hundred. Operating activity आ गया, समझे, बोलो कोई डाउट? ठीक, इस तरह से क्वेश्चन दे रहा है स्टार्टिंग वाले। ये देखो ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में आपको प्रॉफिट कितने दे दिए, 250 प्रॉफिट दे दिए आफ्टर कंसीडरिंग, ये चीजें एडजस्ट हैं। आप ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाओगे ए, तो आप नेट प्रॉफिट कितने लेके चलोगे, जो ये दे रहा है नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट लेके चलोगे आप कितने, 250 लेके चलोगे, ऑपरेटिंग ही पूछा उसने। तो डेप्रीसिएशन का क्या करोगे, ऐड कितने रुपए, 10,000। फिर आप गुडविल राइट ऑफ कर रहे हो कितने रुपए की, 5, उसको गुडविल को ऐड। फिर loss on sale of machinery, ये रहा 7,000, loss on sale of machine क्या कर दोगे, 7,000 रुपए ऐड। फिर देखो gain on sale of land less करोगे, गेन ऑन लैंड कितने रुपए, 3। अब आ जाओ इंक्रीज डिक्रीज, डेटर क्या हो गए 20, अच्छा उल्टा 21 बाद में 22 पहले, 22 से 23 इंक्रीज इन डेटर या ट्रेड रिसीवेबल को डेटर ही बोलते हैं। Increase in, increase in trade receivable यानी डेटर माइनस। पढ़ो ट्रेड पेबल यानी क्या बोलते हैं, क्रेडिटर ही बोलते हैं, क्या हो गए 15 से 10, डिक्रीज इन क्रेडिटर या ट्रेड पेबल कितने रुपए, पांच। फिर प्रीपेड एक्सपेंसेस क्या होते हैं? करंट असेट्स ही तो होते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। सिक्स से फोर रह गए तो add decrease in prepaid expenses, कितने रुपए डिक्रीज? दो हजार, दो हजार डिक्रीज। तो आप दो हजार ऐड करेंगे तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज का टोटल करना कितना आ गया? टू सिक्सटी फाइव आ गया। सही है, बोलो एड लेस करके टू सिक्सटी फाइव, तो टू सिक्सटी फाइव आ गया। क्लियर है, कोई डाउट? तो इस तरह से प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन चल रहे हैं, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज चला रहा है ये, और ये क्वेश्चन दे रहा है क्या क्या चेंज हुआ। आगे जा स्टार्टिंग के सिंपल क्वेश्चन है, फिर आगे जाके वो बैलेंस शीट वाले क्वेश्चन, ये देखो question number thirteen onward balance sheet वाले क्वेश्चन देने शुरू कर देगा, क्या क्या चेंज हुआ बैलेंस शीट में, नीचे डाटा देना। देखो जनरल प्रॉफिट ट्वेंटी से फिफ्टी हो गए, यानी सत्तर हजार बढ़ गए प्रॉफिट। ट्वेंटी माइनस था, अब फिफ्टी प्लस हो गया, इसका मतलब सत्तर हजार पे प्रॉफिट प्लस हो गया। जनरल रिजर्व में ट्रांसफर एक लाख से बीस, तो जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कितने रुपए कर दिए? बीस। जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिए बीस। इस तरह से आप नाइन्टी थाउजेंड उठा के चलेंगे, सही है। और जोड़ते जाओ इसमें कोई डिविडेंड, कोई डिबेंचर का इंटरेस्ट, कोई लॉस, तो इस तरह से ऑपरेटिंग एक्टिविटी, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग आप कर पाएंगे। सही है, नेक्स्ट क्लास में करें आगे। क्लियर है? इस तरह से ये कंसेप्ट हमारा।